दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल raj tutorial hindi में। आज हम बात करेंगे कि हमारा जो एक टन का एसी होता है वो हमारे रूम को कितनी जल्दी ठंडा कर देगा। दोस्तों, हम इसमें एमकेएस सिस्टम और एफपीएस सिस्टम दोनों के लिए बात करेंगे। मतलब एमकेएस मतलब कि होता है दोस्तों मीटर किलोग्राम सेकेंड, वहीं पे एफपीएस का मतलब होता है फुट पाउंड सेकेंड। तो दोनों सिस्टम में हम बात करेंगे कि हमारा एक टन का जो एसी है वो हमारे रूम को कितनी जल्दी ठंडा कर देगा। तो चलिए फिर जानते हैं। इसको जानने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि जो एसी में हमारा टन का क्या मतलब होता है। दोस्तों एसी में टन का क्या मतलब है? पुराने ज़माने में जो हमारा एक टन का बर्फ़ जितना कूलिंग करता था, एक रूम में जितना कूलिंग करता था, उतना ही आज के ज़माने में क्या होता है, वन टन का एसी करता है। मतलब कि अगर एक रूम में हम एक टन का बर्फ़ रख दें और एक रूम में एक एसी लगा दें वन टन का, तो जितना कूलिंग प्रदान करेगा वन टन का एसी, तो उतना ही कूलिंग हमारा वन टन का बर्फ़ भी प्रदान करेगा। दोस्तों अगर आप इससे भी ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आप मेरा वीडियो एसी का जो है टन में क्या मतलब होता है वो जाके ज़रूर मेरे वीडियो प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। अगर, अगर टन को किलोवाट में कैसे कन्वर्ट करते हैं या एचपी में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ये सारे डिटेल्स मैंने वहाँ पे बताए हुए हैं। लेकिन यहाँ पे हम बात करते हैं कि वन टन का एसी हमारे रूम को कितना जल्दी ठंडा करेगा। तो सबसे पहले हम एफपीएस सिस्टम में बात करते हैं, मतलब कि फुट पाउंड सेकेंड में हम बात करते हैं। तो दोस्तों हमारा फुट पाउंड सेकेंड में one ton is equal to कितना होता है? One ton is equal to होता है टू थाउजेंड पाउंड, मतलब कि टू थाउजेंड एल बी, मतलब कि लिब्रा इसको बोलते हैं, और टू थाउजेंड पाउंड। जो हमारा एक लेटेंट हीट ऑफ आइस होता है, मतलब कि लेटेंट हीट ऑफ आइस किसे कहते हैं दोस्तों? Latent heat of ice, latent heat of ice जो होता है दोस्तों वो होता है हमारा एक सौ चौवालीस बी टी यू पर एल बी, मतलब कि एक, एक पाउंड का हमारा बर्फ जितना कूलिंग प्रदान करेगा वो होता है एक सौ चौवालीस बी टी यू। मतलब कि इसका इस तरह समझिए कि जो हमारा एयर में गर्मी होता है वो एक पाउंड का बर्फ वो एक सौ चौवालीस बी टी यू क्या करता है कि हीट को ऑब्जर्व करता है। तो एक सौ चौवालीस बी टी यू क्या करता है कि एक पाउंड का हमारा बर्फ क्या करता है कि हीट को ऑब्जर्व करता है। लेकिन यहाँ पे हमारे पास कितना पाउंड है, टू थाउजेंड। तो टू थाउजेंड को हम मल्टीप्लाई कर देंगे वन फोर्टी फोर से, तो ये आ जाएगा दोस्तों two eight eight triple zero B T U per day. अब एक दिन में हमारा जो हीट को ऑब्जर्व करेगा वन टन का बर्फ वो होगा दोस्तों two eight eight triple zero B T U. अब यहाँ पे एक दिन में, अब एक दिन में कितने घंटे होते हैं दोस्तों, चौबीस घंटे होते हैं। तो हम इसको क्या करते हैं, चौबीस से डिवाइड कर देते हैं। तो अगर हम चौबीस से डिवाइड करेंगे दोस्तों तो ये आएगा हमारा बारह हजार, बारह हजार बी टी यू।
पर आवर। दोस्तों पर आवर मतलब कि हमारा एक टन का एसी जो है वो बारह हजार बीटीयू एयर में से मतलब रूम में से क्या करेगा, हीट को ऑब्जर्व करेगा। अब एक घंटे में हमारा, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं दोस्तों, साठ मिनट होते हैं। तो हम इसको साठ से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा दोस्तों, ये आएगा हमारा दो सौ बी टी यू पर मिनट। मतलब कि एक मिनट में हमारा हीट को जो ऑब्जर्व करेगा वो 200 बी टी यू। अगर 200 बी टी यू को हम यहाँ पे 60 से डिवाइड करें, क्योंकि एक मिनट में 60 सेकेंड होते हैं, तो ये हमारा आ जाएगा 3.33 B T U पर सेकेंड, बी टी यू पर सेकेंड। मतलब कि एक पाउंड का बर्फ हमारा एक सेकेंड में 3.33 बी टी यू हीट को ऑब्जर्व कर लेगा। तो वहीं पर अब मान के चलिए हमारे रूम में कितना हीट है। सबसे पहले तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपके रूम का हीट का टेम्परेचर कितना है। मान के चलिए हमारे रूम में जो हीट है वो मेजर करके मान के चलिए हमारा है छः हज़ार, छः हज़ार बी टी यू क्या है कि हमारे रूम में क्या है कि हीट वो है। तो अगर हम एसी चालू करते हैं तो ये कितना जल्दी हमारा रूम ठंडा हो जाएगा। तो सिक्स थाउजेंड, तो सिक्स थाउजेंड को हम क्या करेंगे, ट्वेल्व थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। अगर ट्वेल्व थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा दोस्तों वन बाई टू आवर। मतलब कि वन बाई टू आवर का मतलब कि आधे घंटे में वो क्या करेगा, रूम को ठंडा कर देगा। अगर आप मिनट निकालना चाहते हैं तो दोस्तों आप इससे निकाल सकते हैं, सिक्स थाउजेंड और डिवाइडेड बाई, ये तो घंटे में हमने क्या किया बारह हजार से डिवाइड किया। अगर आपको मिनट में निकालना है तो दो सौ सौ से डिवाइड किया तो जीरो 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 से जीरो दो थर्टी, मतलब कि वो तीस मिनट में क्या करेगा कि रूम को ठंडा कर देगा हमारा वन टन का एसी। तो ये तो हो गया दोस्तों एफईएस सिस्टम। अब हम बात करते हैं एमकेएस सिस्टम में। एमकेएस सिस्टम मतलब कि मीटर किलोग्राम सेकेंड सिस्टम। तो इसमें हम एक टन को कितना कहते हैं दोस्तों, मीटर किलोग्राम और सेकेंड सिस्टम में one ton is equal to होता है दोस्तों वन थाउजेंड किलोग्राम किलोग्राम। अब यहाँ पर जो फार्मूला होता है एक लेटेंट हीट ऑफ आइस, मतलब लेटेंट हीट ऑफ आइस कितना होता है, लेटेंट हीट ऑफ आइस ये होता है दोस्तों हमारा 80 किलो कैलोरी पर केजी। मतलब कि एक किलोग्राम का बर्फ जो है, एक किलोग्राम का बर्फ हमारा क्या होगा कि कितना हीट को ऑब्जर्व करेगा, 80 किलो कैलोरी हीट को ऑब्जर्व करेगा। तो हमारे पास कितना एक हज़ार किलोग्राम है, तो हम इसको क्या करेंगे 80 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये कितना आ जाएगा दोस्तों अस्सी थाउजेंड किलो कैलोरी ये पर डे, मतलब कि इतने घी अस्सी किलो कैलोरी के अगर पर डे वो हीट को ऑब्जर्व करेगा। अब यहाँ पे अस्सी हज़ार को अगर हम 24 से डिवाइड कर दें तो ये किसमें हो जाएगा, आवर में हो जाएगा। तो आवर हमारा यहाँ पर कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस point three three kilo calorie per hour, मतलब कि इतने किलो कैलोरी पर आवर वो हीट को ऑब्जर्व करेगा एयर में से। अब यहीं पे हम इसको क्या करते हैं, तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस को हम क्या करते हैं, ये इतना ही है दोस्तों, तो हम क्या करते हैं साठ से डिवाइड करते हैं, क्योंकि एक घंटे में साठ मिनट होते हैं। तो हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये आएगा दोस्तों fifty five point five five kilo calorie per minute. अब ये मिनट में आ गया दोस्तों। अब अगर इसको हम सेकेंड में बदलना चाहें तो कितना हो जाएगा, ये लगभग में पचपन है तो इसको हम साठ से डिवाइड करते हैं तो ये आ जाएगा दोस्तों zero point nine one six kilo calorie per second. तो दोस्तों अब यहाँ पे ये समझिए कि अगर हमारे रूम में जो हीट है वो अगर मान के चलिए 550 किलो कैलोरी है तो कितने जल्दी ठंडा हो जाएगा। तो दोस्तों 550 किलो कैलोरी है तो हम अगर मिनट में निकालना चाहें तो हमारा कितना होता है कि एक मिनट में कितने कैलोरी को ऑब्जर्व करेगा, 55। तो 55 से हम अगर डिवाइड करेंगे तो ये आएगा 10। तो हम किसमें से डिवाइड करते हैं, मिनट में, तो 10 मिनट में क्या होगा कि वो हमारे रूम को ठंडा कर देगा वन टन का एसी, अगर इतना हमारे रूम में क्या है कि गर्मी है तो। दोस्तों ऐसे हम क्या करते हैं कि मालूम करते हैं कि हमारा रूम जो है वो कितनी जल्दी ठंडा हो जाएगा अगर वन टन का है। ऐसे ही आप अगर दो टन का एसी है, डेढ़ टन का एसी है तो आप इस सिस्टम से निकाल सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल raj tutorial hindi को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इलेक्ट्रिकल से जुड़े हुए वीडियो लेके आता रहता हूँ। और आपका कोई सवाल है या अपना कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट जरूर करिए। धन्यवाद।